नमस्कार, मैं रविंद्र चौहान खास कार्यक्रम में आपका स्वागत करता हूं। असम में हुई एनआरसी प्रक्रिया ने पूरे देश के नागरिकों के बीच दस्तावेजों को लेकर एक ऐसा डर पैदा किया जिसकी अनुभूति अनुभूति मात्र से ही एक आम नागरिक असहज महसूस करने लगता है। दस्तावेजों की जरूरत वाली एनआरसी एकमात्र प्रक्रिया नहीं है। आम नागरिकों को अलग अलग प्रक्रियाओं के लिए अपनी पहचान साबित करनी पड़ती है। ऐसे में सबसे अधिक उलझन तब होती है जब पता चलता है कि किसी एक विशेष क्षेत्र में विशेष प्रमाण पत्र की वैधता नहीं है। असम समझौते के अधीन विदेशी नागरिक की याचिका पर सुनवाई करते हुए GAUHATI HIGH COURT ने फैसला सुनाया है कि मतदान पहचान पत्र नागरिकता साबित करने के लिए निर्णायक दस्तावेज नहीं है। कोर्ट ने पहले दिए कुछ फैसलों का हवाला देते हुए TINSUKIA के MUNINDRA BISWAS की रिट याचिका को नकार दिया, जिसमें TINSUKIA विदेशी न्यायालय ने मतदाता पहचान पत्र को वैध नहीं माना था। विभिन्न तथ्यों पर आधारित कोर्ट के फैसले पर हम टिप्पणी नहीं कर सकते, लेकिन जहां तक भारतीय दस्तावेजों की अनिवार्यता और प्रामाणिकता का सवाल है तो जरूर इस पर बहस की गुंजाइश है। इस पर राय रखने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता अभिजीत मजुमदार, भाजपा के प्रवक्ता प्रमोद स्वामी और वरिष्ठ पत्रकार प्रमोद तिवारी। आप सबका इस कार्यक्रम में स्वागत है। सबसे पहले प्रमोद स्वामी जी से सवाल करना चाहेंगे। प्रमोद जी, किसी भी नागरिकता साबित करनी हो या आप कोई आप, आप वैध दस्तावेज निकालनी हो आपको, तो आपको भारतीय दस्तावेज की ज़रूरत होती है, उसको साबित करना होता है। लेकिन अब अब इतने दस्तावेज बन चुके हैं हमारे पास, इतने दस्तावेज हैं भारतीय दस्तावेज, लेकिन उसके साथ एक और दस्तावेज देने की ज़रूरत होती है। कभी-कभी दो दस्तावेज से भी काम नहीं चलते और कभी-कभी उन्हें नकार भी दिया जाता है। ऐसा क्यों है? भारतीय संसद द्वारा पास जो कानून के तहत भारतीय दस्तावेज हैं उनको नकारा जाता है, अब किसी किसी विशेष क्षेत्र में वो इनवैलिड हैं, ऐसा क्यों?
देखिए, इसमें आस, जब हम आसाम की बात करते हैं तो इसकी हमको पृष्ठभूमि में जाना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ ऑलरेडी एक ASSAMACCORD है और उस ASSAMACCORD के तहत इनको जो न, न, कागज़ को जो नकारा था, ये ट्रिब्यूनल में TINSUKIA में जो ट्रिब्यूनल्स है उसने इसमें कहा था कि जो ये VOTER ID card है सिर्फ ये एक पैमाना नहीं हो सकता, क्योंकि इन्होंने 1997 के पहले के जो जो दस्तावेज थे वो इन्होंने, या वोटर लिस्ट में जो नाम था वो ये कोर्ट में, जो हाई कोर्ट में इन्होंने बाद में ये रिट याचिका दाखिल की और हाई कोर्ट में ये वो दस्तावेज ये दिखा नहीं पाए। तो उसके आधार पर हाई गुवाहाटी हाई माननीय GAUHATI HIGH COURT ने कहा कि जो है ये VOTER ID card जो है ये नागरिकता साबित करने का एकमात्र दस्तावेज नहीं हो सकता, क्योंकि उन्होंने उनको अवसर दिए कि 1970 पहले 1997 के पहले की जो वोटर लिस्ट है उनमें अगर उनके कोई नाम वगैरह है तो वो अदालत को पेश करे, लेकिन वो अदालत को वो पेश नहीं कर पाए।
जी।
और इसी मामले में एक जजमेंट जो था, अदालत ने एक जजमेंट दिया था 2016 में BABUL ISLAM के केस में, और उस, उसी जजमेंट का हवाला देते हुए यहाँ ये जो जजमेंट जो है गुवाहाटी, माननीय गुवाहाटी उच्च न्यायालय ने जो जजमेंट दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि जो मात्र एक जो VOTER IDENTITY CARD है वो एक पैमाना नहीं हो सकता, क्योंकि वो इसलिए दिया गया है कि ये दूसरी जगह होता तो ऐसा शायद जजमेंट नहीं आता, लेकिन ASSAM ACCORD की पृष्ठभूमि को देखते हुए और उन्होंने एनआरसी के लिए अप्लाई किया होगा और उसको बाद में वो ट्रिब्यूनल में गए हैं, तो वो ट्रिब्यूनल में जो वो गए हैं या पहले ट्रिब्यूनल में उनको घोषित किया होगा और वो ट्रिब्यूनल में उन्होंने वो गए और ट्रिब्यूनल में जब उनको जब न्याय नहीं मिला तो वो फिर वो उन्होंने GAUHATI HIGH COURT में अपील की और GAUHATI HIGH COURT में वो जो दस्तावेज उनको जो दिखाने चाहिए थे वो दिख, वो दस्तावेज वो दिखा नहीं पाए।
जी जी।
उसके आधार पर माननीय उच्च न्यायालय ने एक फैसला दिया है। अब माननीय उच्च न्यायालय के फैसले के ऊपर में हमें कुछ भी टीका टिप्पणी करना उचित, उचित नहीं है, लेकिन अगर, लेकिन, लेकिन अगर वो चाहें तो आ, सुप्रीम कोर्ट में उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय में भी इसको वो ले जा करके अपना जो पक्ष है वो रख सकते हैं।
कोई अधिकार नहीं है ना हम कर रहे हैं। प्रमोद जी, हमारा सवाल ये है जी, लेकिन दस्तावेज बनने के बाद, दस्तावेज आपके हाथ में आने के बाद भी इस पर सवाल खड़ा होता है, अथॉरिटी सवाल करती है।
हम्म।
प्रमोद जी, प्रमोद तिवारी जी हमारे साथ हैं, प्रमोद जी से जानना चाहेंगे। प्रमोद जी, एनआरसी में कुछ डॉक्यूमेंट्स, दस्तावेज के लिए जो, जो इतने कड़ी जो रखी गई थी, जो रिजिडिटी था उसको फ्लेक्सिबल बना दिया गया था, मतलब उसमें ढील दी गई थी कि आप इस दस्तावेज की जगह पर ये दस्तावेज दे सकते हैं। वही ASSAM ACCORD के तहत एनआरसी की भी प्रक्रिया हुई, उसी ASSAM ACCORD के तहत अदालत ने यह भी फैसला सुनाया है, तो इसमें इतनी कठोरता क्यों?
कठोरता वाली कोई बात तो नज़र नहीं आ रही है। ये इस इस फैसले के पहले भी विभिन्न अदालतों ने ये फैसला सुनाया हुआ है। जैसे तीन डॉक्यूमेंट्स को लोग एक परसेप्शन ये है कि नागरिकता प्रमाणित करते हैं, PASSPORT को लेकर लोग बताना चाहते हैं कि ये हमारी नागरिकता का प्रमाण पत्र है, जबकि PASSPORT एक ट्रैवल डॉक्यूमेंट है।
जी।
आधार कार्ड है, उस पर तो स्पेसिफिकली लिखा हुआ है कि ये CITIZENSHIP का प्रूफ नहीं है। आधार कार्ड है, फिर ये VOTER ID है। VOTER ID आपकी नागरिकता को प्रूफ नहीं करता, बल्कि आपकी ये that you are a resident in India उसको प्रमाणित करता है वो। तो ये बात तो तयशुदा है। बात दरअसल ये है कि बाकी देश के लिए कट ऑफ डेट नागरिकता बाय बर्थ की 31 जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी है और असम के लिए ये 24 मार्च की अर्धरात्रि है, 24 मार्च 1971 की। इस जो केस है, ये जो विश्वास वाले केस में सब समस्या ये आ रही है कि उनके पास में केवल 1997 का VOTER ID है दिखाने के लिए। इसके अलावा वो 70 के पहले के कुछ लैंड डॉक्यूमेंट्स दिखा रहे हैं।
हम्म।
कोर्ट ने टेक्निकल एक मामला उठाया कि एग्जीबिट के रूप में आप किसी लैंड डॉक्यूमेंट को अगर प्रस्तुत करते हैं तो वो ये प्रमाणित नहीं कर रहा है कि ये लैंड डॉक्यूमेंट्स अगर उसके पास हैं तो वो वहाँ उस समय भारत का नागरिक था। वो एक एग्जीबिट है, एक टेक्निकल चीज़ है। दूसरी बात यह है कि उनके पास और भी जो कागजात है जो उन्होंने शो किए हैं वो सारे के सारे उन्नीस सौ इकहत्तर की 25 मार्च के पहले के एक भी नहीं है, सब उसके बाद के, केवल लैंड डॉक्यूमेंट्स है। दूसरे लैंड डॉक्यूमेंट्स के मामले में कोर्ट का यह भी कहना होता है कि सेल डीड जो वगैरह होती है कि ये सेल डीड है, ये प्राइवेट डॉक्यूमेंट है, तो ये नागरिकता का एडमिसिबल प्रूफ नहीं है। ये अगर उनके पास उन, अगर उनका अगर उनका मतदाता सूची में उन्नीस सौ इकहत्तर के पहले की किसी भी मतदाता सूची में अपने या अपने पिता का नाम वो दिखाने में सक्षम हो जाते, जो कि एनआरसी में लिस्ट ए में जो डॉक्यूमेंट्स थे उनमें से भी अगर कोई डॉक्यूमेंट वो दिखाना पाते, दिखा पाते, तो शायद केस का फैसला ये नहीं आता।
तो वही एक सार्वजनिक तौर पर सरकार जी।
दूसरी एक बात और है, कोर्ट ने एक बात कही है कि ये जो ये जो आ, VOTER ID है, voter ID in isolation can not be conclusive proof of citizenship of India. In isolation अकेली VOTER ID नहीं हो सकती। VOTER ID के साथ में आपको और दो तीन प्रूफ अगर आप देते हैं, पर यहाँ तो समस्या एक और भी है कि VOTER ID भी उनके पास केवल 1997 की, उसके पहले का किसी कोई VOTER ID नहीं है। तो जो एनआरसी में हम एनआरसी की आप बात करें, एनआरसी की हम बात करें, एनआरसी जो ASSAMACCORD की पृष्ठभूमि में हुई है, तो उसमें जो लिस्ट ए के जो एडमिसेबल डॉक्यूमेंट्स थे, ऐसा लग रहा है केस का जो रिपोर्ट आया है पूरा तो नहीं, विस्तार से नहीं पढ़ पाया मैं, कि वो कोई भी एडमिसेबल डॉक्यूमेंट MUNINDRA BISWAS कोर्ट के सामने नहीं रख पाए, और इसीलिए उनका केस प्राइमा फेसा ऐसा लग रहा है कि इसीलिए उनका केस रद्द हो गया और उन्हें फॉरेनर घोषित किया गया है।
जी। प्रमोद जी, यहाँ जानने वाली बात यह है कि मतदाता पहचान पत्र चाहे उन्नीस सौ संतानवे की बात की हो या उन्नीस सौ इकहत्तर के आसपास की हो, लेकिन जब वो पहचान पत्र आपके पास है तो वैध दस्तावेज है। वैध दस्तावेज बनाने के लिए भी कुछ प्रक्रिया से होकर गुजरना पड़ता है, उसमें भी कोई आपको डॉक्यूमेंट्स देने की ज़रूरत होती है, बहुत सारी अनिवार्यता होती है। लेकिन एक दस्तावेज, वैध दस्तावेज जब आपके साथ हो जाता है तो फिर उसे कई वजहों से उसे नकारा भी जाता है। ऐसा सिर्फ मतदाता पहचान पत्र जी।
नहीं नहीं नहीं, ऐसी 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 बात नहीं है। नागरिकता को लेकर देश का कानून बहुत स्पष्ट है। मैं चार तरह से भारत की नागरिकता प्राप्त की जा सकती है, by birth, by registration, by naturalisation और बाय डिसेंट। ये जो केस है, इंस्टेंट केस में हम देखें कि बाय डिसेंट वो भारत के नागरिक है, वो ये भी प्रूफ नहीं कर पा रहे हैं बाय डिसेंट के लिए, और बाय बर्थ भारत के नागरिक है वो ये भी प्रूफ नहीं कर पा रहे हैं। नेचुरलाइजेशन और रजिस्ट्रेशन की तो कोई बात ही नहीं उठती, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के लिए बाकायदा अप्लाई करना पड़ता है, और नेचुरलाइजेशन प्राकृतिकीकरण की सुविधा उन लोगों के लिए उपलब्ध होती है जो भारत में आए, भारत में बस गए और वो बारह बरस तक, ये जो अभी जो अमेंडमेंट हुआ है जो CITIZENSHIP में, उसको छोड़कर ये तीन राज्य देशों से जो आते हैं कि भारत में बारह वर्ष रहने की अनिवार्यता है। तो किसी भी मापदंड को इंस्टेंट केस में जो व्यक्ति है वो पूरा नहीं कर पा रहा है, तो हम ये नहीं कह सकते कि बहुत ही मैंने अड़चन वाली बात है या बहुत ही मतलब परेशानी वाली बात है।
जी।
अगर अगर कोई भी बंदा ये पूरा कर सके जो भी हमारी नागरिकता कानून में, अब जैसे नया संशोधन आया है कि पहले था कि उन्नीस सौ सत्तासी, जो बाकी देश, असम की बात नहीं कर रहा हूँ, उन्नीस सौ सत्तासी की इकतीस जुलाई के पहले जो भी भारत में पैदा हुए वो भारत के नागरिक है। अब आपको ये तो प्रमाणित करना होगा ना कि आप इकतीस जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी के पहले भारत में पैदा हुए हैं। असम के मामले में ये पच्चीस मार्च, चौबीस मार्च की अर्धरात्रि है, उन्नीस सौ इकहत्तर की अर्धरात्रि है। दूसरी बात यह है कि अगर आप उन्नीस सौ सत्तासी वाले जो अमेंडमेंट है उसमें बाद में था कि भारत में पैदा होने वाला हर व्यक्ति भारत का नागरिक होगा, बशर्ते कि उसके माँ बाप दोनों में से एक भारत के नागरिक हो।
जी।
फिर 2003 में संशोधन हुआ, 2004 में लागू हुआ कि माँ बाप दोनों ही भारत के नागरिक होने होंगे, भारत की नागरिकता की पात्रता के लिए दोनों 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 भारत के नागरिक होने होंगे, या फिर एक भारत का नागरिक हो और दूसरा अवैध प्रवासी न हो।
जी।
तो चीज़ बहुत, लॉ बहुत क्लियर है इस मामले में।
जी, क्लियर नहीं है फिर भी आ, आ, क्लियर है, ऐसा असमंजस लोगों के बीच में। हम जाते हैं आ, आ, कांग्रेस प्रवक्ता के पास, अभिजीत जी। अभिजीत जी, आ, बहुत सारी अड़चने हैं, जैसा कि प्रमोद तिवारी जी कह रहे थे कि जो कानून है वो बिल्कुल साफ है, लोगों की समझ समझने की ज़रूरत है, लेकिन जब आप 1971 के आसपास या उससे पहले के सेल डीड्स आप दिखाते हैं वो नामंजूर होता है। उसके आ, उसके पहले आ, अपने आ, जो पीढ़ी है, अगली पीढ़ी, पिछली पीढ़ी, उनका दस्तावेज देते हैं, वो भी मान्य नहीं है। आ, उसके बाद कहा जाता है कि एक मतदाता पहचान पत्र है, सिर्फ वो मान्य नहीं है। कहीं कहीं ये भी कहा जाता है कि आपका आधार भी जो हाल फिलहाल में आपने बनवाया है वो भी मान्य नहीं है। क्या कहेंगे आप?
देखिए, सबसे पहले जो बात हम बोलेगा वो है कि हाई कोर्ट का कोई राय का ऊपर टिप्पणी नहीं होना चाहिए। लेकिन और एक बात भी साथ साथ में आता है, जो सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है, सुप्रीम कोर्ट का तत्वावधान में जब एनआरसी हुआ है, आज तक जो एनआरसी हमारा खसरा उसका बाद फाइनल लिस्ट होने का बाद वो निकल नहीं पा रहा है, तो ये तो गवर्नमेंट का बहुत बड़ा फॉल्ट है। जो एनआरसी सुप्रीम कोर्ट का तत्वावधान में होने का बाद वो क्यों नहीं लेके आ रहा है। और सेकंड जो बात है, जितना हम जो देख रहा है, जितना समस्या हो रहा है एक संप्रदाय का ऊपर ही हो रहा है। उसमें क्या है, बंगाली लोग का ऊपर थोड़ा सा नज़रबंदी करके रख दिया। आप देखिए एनआरसी में जो बारह लाख
जी, अभिजीत जी, संप्रदाय की बात नहीं है ना समुदाय की बात है।
सुनिए, संप्रदाय का तो जैसे बारह लाख का एनआरसी में नाम नहीं है, तो उसके लिए वो लोग का पास ऐसा नहीं है जो डॉक्यूमेंट नहीं है, सबका पास ही डॉक्यूमेंट है।
जी। जी।
कोई हाल से किसी का खो गया, कंप्यूटर का उतना जानकारी नहीं है, तो वो लोग के लिए जो ट्राइब्यूनल होना है वो अभी तक तो हुआ नहीं। एक्चुअली जो देखा जा रहा है, जो हमारा भारत का सबसे दुखित बात है, जब भारत का अर्थनीति कैसे डेवलप्ड होगा, भारत का जो इंफ्रास्ट्रक्चर कैसे डेवलप्ड होगा, हमारा असम का जो जनजाति है जो सब लोग सब मिलके एक साथ चलेगा, वो लोग के लिए जो भ्रातृत्व बोध है, ये सब छोड़ के एक एनआरसी एनआरसी लेके तो पाँच साल से सुन ही रहा है, फिर दोबारा इलेक्शन आ रहा है।
जी।
तो ये क्या आदमी नहीं सोचेगा जी ये एक इलेक्शन इशू है, इलेक्शन के लिए ही ये एनआरसी और ये सब हो रहा है।
अभिजीत जी, ऐसा कुछ नहीं है, हम दस्तावेजों की बात कर रहे हैं। भारतीय दस्तावेज जो आपके पास है वो कितना वैध है, किसी किसी क्षेत्र में वो वैध नहीं है।
देखिए देखिए आप अगर दस्तावेज का बात कर रहे हैं, आप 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 अच्छा आप सुनिए एक बात, एक आप आप अच्छा आप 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 हम्म,
हम इसकी बात कर रहे हैं कि एक दस्तावेज हर काम के लिए वैध क्यों नहीं होता है। आपने आधार लाने की प्रक्रिया शुरू की, लेकिन आधार भी एक अपने आप में पूर्ण दस्तावेज नहीं है जिससे जी।
ठीक है आप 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 एक बात बोलिए तो, और सबको बोलिए ये बात, सबसे पूछिए, हम लोग का PASSPORT में क्या लिखा होता है बोलिए, उसमें क्या है? उसमें लिखा रहता है रिपब्लिक ऑफ इंडिया। वो PASSPORT लेके हम लोग सारा दुनिया घूम के आ गया इंडिया का नागरिक होके, और वो PASSPORT भी अलाउ नहीं हो रहा है एनआरसी में, जिसका PASSPORT है वही तो मौका कोई ना कोई आदमी लोग ले लिया, जो PASSPORT है तो हम इंडियन नागरिक है। तो ये ये, ये तो होना चाहिए।
जी प्रमोद जी।
सेकंड सुनिए, ये जो VOTERCARD है, एक बात बोलिए तो ठीक है, आज VOTERCARD है उनको आ, बोला जाए वो भारतीय नागरिक नहीं है, तो साथ साथ एक क्वेश्चन भी तो आ जाएगा जो जिसका वोट से एमएलए हुआ एमपी हुआ वो लोग क्या रिटर्न कर देगा?
जी।
जो जिसका नाम आज एनआरसी में नहीं है व जिस जि, जिसको आज बोल रहा है भारतीय नागरिक नहीं है, वो लोग अगर वोटर वोट दिया, VOTERCARD इशू हुआ, तब वो वो लोग का वोट से जब एमएलए एमपी होके पार्लियामेंट में और आपका विधानसभा में जब बैठ रहा है, तो वो लोग को भी तो सोचना चाहिए जी ये लोग का वोट का ये लोग जो हम लोग को जीता के लेके आया, तो इसके लिए भी तो एक प्रश्नबोधक चिन्ह है।
ठीक है। प्रमोद जी, प्रमोद जी, प्रमोद जी, नागरिक को नागरिकता साबित करने के लिए बहुत सारे प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है, दस्तावेज देने होते हैं, एक दस्तावेज से काम नहीं चलता। लेकिन जो दस्तावेज आपने नागरिकों को दिए हैं उसी के हिसाब से आप राशन कार्ड या दूसरे जो है सहूलियतें दे रहे हैं उसको, लेकिन आप नागरिकता नहीं दे रहे हैं। क्या सरकार गैर कानूनी काम नहीं करती? राशन कार्ड देती है, दूसरे दस्तावेज देते हैं, लेकिन उसी दस्तावेज को जब नागरिकता प्रमाण करने की बात आती है तो उसे खारिज किया जाता है।
देखिए, प्रमोद तिवारी जी ने बड़े सुंदर रूप से बताया कि नागरिकता देने के चार माध्यम, by birth, by nationalisation, by registration, registration, by descent, ये बताया।
और मेरे मित्र मजुमदार जी ने तो सीधा संवैधानिक संस्थाओं पर भी प्रश्न उठा दिए कि अब हाई कोर्ट जो निर्णय लेता है वो भी राजनीति से प्रेरित होकर निर्णय लेता है।
नहीं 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 नहीं, ये
नहीं,
जी।
बात नहीं बोला।
नहीं, आप, आप, आप
हम बोला हाई कोर्ट का ऊपर हम कोई टिप्पणी नहीं करेगा।
नहीं, नहीं, बात, बात ये, ये, नहीं, आप, आप सुन,
हम बोला सुप्रीम कोर्ट का तत्वावधान में जब एनआरसी हुआ वो अभी तक तो क्यों लागू नहीं हुआ, हम उसके ऊपर
आप सुन लीजिए, सुन लीजिए, आप, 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 आप
जी प्रमोद जी, आप आप कहिए।
क्वेश्चन किया।
बोल लिए, मैं बोल रहा हूँ। आप शुरू में यही बोले, लेकिन बाद में आपने जब अपने मंतव्य को आगे बढ़ाया तो आपने इसको राजनीतिक प्रेरित बता दिया। अच्छा, अब ये जो है ये हाई कोर्ट का निर्णय है, इसको राजनीतिक से हम लोग को नहीं देखना चाहिए। एक समस्या, इसका कैसे समाधान हो, इसके ऊपर में हमें विमर्श करना चाहिए। दूसरी बात, ये स्थिति उत्पन्न क्यों हुई? ये स्थिति उत्पन्न हुई क्योंकि जो ASSAMACCORD था वो राजीव जी ने किया था। तो ASSAMACCORD में थ्री डी थे, डिटेक्ट, डिलीट एंड डिपोर्ट, और ये डिटेक्ट की प्रक्रिया करनी जरूरी थी और उसके तहत ये एनआरसी का काम हुआ। और एनआरसी का जो काम आरंभ हुआ उस टाइम में जो मॉडलिटीज फिक्स की गई थी कि क्या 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 दस्तावेज चाहिए, ये कांग्रेस के टाइम में भी फिक्स किया गया था, हैं। तो इस पर कोई मेरे ख्याल से राजनीति की आवश्यकता नहीं है। लेकिन हाँ, ये जो ट्रिब्यूनल में इनका रिजेक्ट हुआ, फिर इन्होंने हाई कोर्ट में अपील किया और हाई कोर्ट में अपील करने के बाद में जैसे 1997 के पहले की जो वोटर लिस्ट है उसमें वो, हाँ, वो, वो उसमें उनका नाम है, ये वो दिखा नहीं पाए, या उनका या उनके परिवार का या उनके फोर फादर्स का किसी का भी नाम है, उस तरह के कागजात वो प्रस्तुत नहीं कर पाए।
जी, वो साबित नहीं कर पाए।
तो आ, हाँ, हम्म।
लेकिन जो भी हो, एक बात जो सामने निकल कर आई वो है कि सिर्फ VOTER ID से, मतदाता पहचान पत्र से आप नागरिकता साबित नहीं कर सकते, तो बात दस्तावेजों की हो रही है।
नहीं, ये नहीं, ये तो, ये तो, ये, ये इसके पहले भी जो जजमेंट 2016 में मोहम्मद, मोहम्मद BABUL ISLAM के, हाँ, उसका हवाला देते हुए कोर्ट ने ये जजमेंट दिया है।
जी, कोर्ट ने उसी का हवाला दिया है। जी
अब अगर उनके पास में अगर कोई और दस्तावेज है जो हो सकता है किसी कारणवश वो जमा नहीं कर पाए, तो उनके पास में अवसर है कि वो सुप्रीम कोर्ट में जाकर करके अपनी बात को वो रख सकते हैं।
जी
तो ये एक उनका ये ऑप्शन बनता है। और इसके अलावा भी जो लीगल एक्सपर्ट्स जो है उन, उनसे डिस्कशन करने के बाद में, जैसे अब ये का लागू हो गया, तो का लागू होने के बाद में जो ये, ये इनको उस, उस का के तहत क्या ये अप्लाई कर सकते हैं, वो भी एक ऑप्शंस है इनके पास में, ऐसी बात नहीं है।
हाँ
नहीं, इतना ऑप्शन तो मत
हाँ, हाँ,
ये बात आप एकदम
छोड़िए, लोग इसी पर तो
हाँ, हाँ,
ठीक बोला।
सवाल खड़े कर रहे हैं प्रमोद जी।
नहीं नहीं नहीं
हाँ,
जी
सर, ये बात एकदम ठीक बोला।
हम्म,
हम इंडियन है,
जी
हम्म।
हम पहले फॉरेनर डिक्लेयर करेगा, उसका बाद काका माध्यम में
नहीं, नहीं, फॉरेन,
जी
हमको हमको नागरिकत्व
फॉरेनर, फॉरेनर डिक्लेयर
ठीक है,
देगा।
नहीं,
ठीक है,
ये तो बहुत
नहीं, फॉरेन,
ठीक है।
अच्छा
फॉरेन डिक्लेयर,
अभिजीत
स्कीम है, ये
फॉरेनर डिक्लेयर
जी, प्रमोद जी,
तो बहुत अच्छा बीजेपी का स्कीम
हम नहीं कर रहे। अरे
अभिजीत जी, प्रमोद जी,
है, वही तो प्रमोद
फॉरेन डिक्लेयर हम,
प्रमोद जी,
जी बोल दिया।
अरे आप फिर बात बदल,
प्रमोद जी, हम
वाह,
फॉरेन बीजेपी डिक्लेयर
बातों को उलझाना नहीं चाहते हैं,
इसका लिए आपका शाबाश दे रहा
कर रही है क्या? अरे
हम
है, इसको आपका शाबाश दे रहा है।
हाई कोर्ट अगर किसी को डिक्लेयर करा तो बीजेपी इसमें क्या करेगी और कांग्रेस क्या करेगी, क्या बात कर रहे हैं आप?
कुछ नहीं करेंगे, लेकिन जो
आपका बात का ऊपर
नहीं तो ये बीजेपी
व्यवस्था हमारे पास है
बात कर रहा है,
ने डिक्लेयर किया है।
उस पर, उस पर
अरे आप क्या बात
आपका बात का ऊपर बात
बहस हो रही है।
कर रहे हैं आप भी?
कर रहा है, आप जो काले का आया उसके
जी अभिजीत जी
आ, अरे
ऊपर बात कर रहा है,
शांत हो जाइए,
ये, अरे
जो वो तो वो
प्रमोद जी शांत हो जाइए।
भैया ये हाई कोर्ट
तो गाँव में आ जाएगा।
प्रमोद तिवारी के पास जाते हैं प्रमोद तिवारी जी।
का डिसीजन, आप, आप इसीलिए तो कोई डिबेट
सुनिए, आज
आ, प्रमोद
नहीं कर सकता।
हम लोग
हो गया, हो
प्रमोद तिवारी जी
सत्तर साल हो गया स्वाधीन
गया, हो गया,
नहीं थोड़ा
हुआ,
हो गया।
शांत तो रहिएगा तभी
लेकिन अभी लग रहा है
अरे आप,
तो चर्चा हो पाएगी।
कि हम लोग स्वाधीन ही नहीं हुआ।
आप, आप आराम से बहस करिए ना, क्या इस हल्ला कर रहे हैं।
जी जी। प्रमोद तिवारी जी आ, आपने कहा कि आ, जो MUNINDRA BISWAS है उन्होंने उन्नीस सौ संतानवे से पहले जो नागरिकता प्रमाण पत्र है वो साबित नहीं कर पाए, कोर्ट को नहीं दे पाए। लेकिन एक बात तो आप भी मानेंगे कि पहले के समय में जो उन्नीस सौ इकहत्तर की बात होती है, उसके आसपास की बात होती है, लोगों के पास जन्म प्रमाण पत्र नहीं होते। आपने नागरिकता के लिए जन्म की एक जो प्रक्रिया है उसको उसको भी आपने उसका उल्लेख किया, तो जन्म प्रमाण पत्र नहीं होते। कोर्ट ने सेल डीड्स को भी खारिज किया है।
देखिए देखिए
मुंबई हाई कोर्ट का एक आदेश है, उसमें आधार कार्ड को भी नामंजूर किया गया है। तो
आधार कार्ड तो उस कार्ड के ऊपर ही लिखा रहता है कि this is not this is not proof of your citizenship.
ji Ji,
Aadhaar card citizenship का प्रमाण पत्र नहीं है तो वो तो वो तो वो तो वो तो वो तो
लेकिन सरकार ऑल इंक्लूसिव बनाने जा रही थी आधार को।
PASSPORT, PASSPORT में क्या लिखा रहता है?
जी
पा, PASSPORT भी आपका नागरिकता और ट्रैवल डॉक्यूमेंट आपका, और वो ट्रैवल क्या लिखा रहता है उसको छोड़े ना, वो ट्रैवल
हाँ, क्या लिखा रहता है उसमें?
जी जी
नहीं नहीं,
डॉक्यूमेंट है।
जी जी प्रमोद जी
PASSPORT का ऊपर क्या लिखा रहता है?
वो ये नहीं लिखा रहता कि जिसके हाथ में PASSPORT है वो भारत का नागरिक है, नहीं लिखा रहता है।
अभिजीत जी
अच्छा, क्या बात बोल रहा है?
हाँ, वो भारत का नागरिक है,
तो पुलिस परमिशन देके क्यों PASSPORT कराया?
भारत का नागरिक है नहीं लिखा रहता है, भारत का नागरिक है।
पुलिस वेरिफिकेशन क्यों? उसमें लिखा रहता है रिपब्लिक ऑफ इंडियन, उसका PASSPORT के, सुनिए, पास सुनिए, PASSPORT के लिए प्रमोद जी, PASSPORT के लिए पुलिस वेरिफिकेशन होने का बाद PASSPORT देता है।
रिपब्लिक ऑफ इंडिया तो आपके PAN CARD में भी लिखा रहता है, भारत का जो सिंबल है वो आधार कार्ड में भी रहता है। आप टेक्निकल बातों को, आप टेक्निकल, आप टेक्निकल, आप टेक्निकल बातों को समझने की कोशिश कीजिए।
जी अभिजीत जी आपसी आपसी बहस नहीं है, निजी बहस नहीं है।
पुलिस किस चीज़ की वेरिफिकेशन करती है?
प्रमोद जी
पुलिस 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 इस बात की वेरिफिकेशन करती है PASSPORT के समय कि जिस आदमी को PASSPORT दिया जा रहा है उसके ऊपर कहीं कोई क्रिमिनल केस तो पेंडिंग ना हो।
जी
वो भारत की नागरिकता का वेरिफिकेशन करने पुलिस नहीं आती है। समस्या क्या होती है, हम टेक्निकल तकनीकी बातों में नहीं जाते।
अच्छा। जी बिल्कुल,
आपने जिक्र किया था ये कि जन्म को लेकर नहीं, आपने कहा था राशन कार्ड भी है, राशन कार्ड एडमिसिबल डॉक्यूमेंट है, राशन कार्ड एडमिसिबल डॉक्यूमेंट।
जन्म को लेकर, जी हाँ।
आपके पास में अगर कोई एलआईसी की रसीद हो वो एडमिसिबल डॉक्यूमेंट है। समस्या क्या हो रही है कि असम को छोड़कर भारत के किसी भी प्रांत में कहीं भी नागरिकता को लेकर किसी के ऊपर भी सवाल नहीं खड़े किए जा रहे हैं। नागरिकता का ये प्रश्न उठ रहा है असम में, क्योंकि असम की स्थिति इस मामले में विशिष्ट है। यहाँ पर इलीगल इन्फिल्ट्रेशन हुआ, उस इतिहास में जहाँ हम नहीं जाएंगे, पर सबसे बड़ी बात है कि यहाँ की नागरिकता, भारत की जो CITIZENSHIP एक्ट है 1955, वो थोड़ा सा उसमें अमेंडमेंट होकर यहाँ की नागरिकता असम समझौते उन्नीस सौ पिचासी के असम समझौते के तहत जो कट ऑफ डेट है वो भी अलग है और वो तय होती है। जजमेंट में भी साफ कहा गया है कि in in context of ASSAMACCORD, in context of ASSAMACCORD word use किया गया है जजमेंट में भी, जो अपलोड किया गया है शनिवार की रात को
hmm, हम्म, हम्म।
जी
GAUHATI HIGH COURT की वेबसाइट के ऊपर। यहाँ की बात थोड़ी सी अलग है। और जब चूंकि बाहर से इतने बड़े पैमाने पर अगर किसी राज्य में या किसी भूखंड में बाहरी लोगों का आना होता है तो उनके डिटेक्शन और डिपोर्टेशन के लिए, डिपोर्टेशन की बात तो एक बार छोड़ दीजिए आप, उनके डिटेक्शन के लिए कानून में कुछ पेचीदगियाँ आ ही जाती है। तो इसको इस तरह से समझ, हमें, मैं नहीं समझता कि आज के शो के जरिए हम लोगों को ये बताएं कि नागरिकता साबित करना बहुत टेढ़ी खीर है और लोगों को परेशान किया जाएगा, फॉरेन ट्राइब्यूनल्स उनको विदेशी घोषित कर दिया, कर देगा, हाई कोर्ट से भी उनको रिलीफ नहीं मिलेगी, सुप्रीम कोर्ट से भी उनको रिलीफ नहीं मिलेगी।
हम्म। जी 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 प्रमोद जी, आज की शो का शो का जो उद्देश्य था यही था कि लोगों में ये भ्रम न फैले।
ये बिल्कुल भ्रम फैलने की कोई आवश्यकता नहीं है।
जी।
नागरिकता को लेकर कानून एकदम स्पष्ट है। मैं फिर कह देता हूं कि जो उन्होंने सेल डीड को उन्होंने पेश किया था, तकनीकी भूल हुई, आगे सुधार भी सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, उन्होंने एग्जीबिट के रूप में पेश किया था। अगर वो ये बोलते हैं कि this is proof of my residency in India before twenty fourth of March 1971, तो हो सकता है कि कोर्ट की राय कुछ अलग होती, पर ऐसा उन्होंने नहीं किया।
जी।
कान अगर उसको हम ठीक से पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि कौन सी तकनीकी कारणों से कोर्ट ने ट्राइब्यूनल के जो जो फैसला था, ट्राइब्यूनल का जो डिसीजन था, उसको अपहेल्ड किया है। सारे कारणों को जानने के बाद ही इस पर कोई टीका टिप्पणी करनी सही रहेगी। एनआरसी अपने आप में एक अलग एक्सरसाइज थी।
जी।
हाँ, ये बात ज़रूर है कि एनआरसी के छः महीने करीब बीतने को आए हैं, सात आठ महीने हो गए हैं, अभी तक उन जिन 19 लाख लोगों के नाम एनआरसी में नहीं आए हैं उनके ऊपर कहीं से कोई सुगबुगाहट नहीं सुनाई पड़ रही है। इसके लिए तो मैं सोचता हूं कि यहाँ जो चार लोग बैठे उनमें सबसे उपयुक्त प्रमोद स्वामी जी होंगे जो बता पाएंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है, पर वो कंप्लीटली एक अलग मुद्दा है।
प्रमोद जी, जैसा प्रमोद तिवारी जी कह रहे हैं कि ऐसा एक इस कार्यक्रम के जरिए लोगों में संदेश न जाए कि बहुत ही कठोर नियम है नागरिकता साबित करने के लिए। हमारा उद्देश्य भी यही था कि लोगों में ये संदेश जाए कि नागरिकता साबित करने के लिए जो प्रमाण पत्र हैं वो आसान हो और दूसरे लोग जो हैं, जो प्रकृत भारतीय हैं, उनमें ये संदेश न जाए कि उनको भी कोई खतरा है। जैसे कि उदाहरण के लिए आपको बता दें कि आप असम में आप एक मोबाइल का सिम कार्ड लेने जाएंगे तो आपके लिए आधार कार्ड मान्य नहीं माना जाता है, दूसरे दस्तावेज की मांग करते हैं।
हम्म हम्म
तो ऐसी एक स्थिति बन गई है कि जो आपके पास पर्याप्त दस्तावेज है, भारतीय दस्तावेज, उसमें भी लोग संदेह, उसे भी संदेह के नज़र से देख रहे हैं।
हम्म। नहीं देखिए, ये स्थिति आसाम में थोड़ा सा, ये प्रमोद जी ने भी कहा कि आसाम की जो पृष्ठभूमि है आपको उस पे उस पे जाना पड़ेगा। और ये जो निर्णय जो निर्णय जो हुआ उसमें ASSAM ACCORD का उल्लेख किया गया है। और बाकी जो आपने जो जिक्र किया कि आ, किसी मोबाइल सिम के लिए वगैरह के, उसमें उतना उत, उतनी पेचीदगी नहीं है।
जी।
प्रमोद जी, ASSAM ACCORD को आप लोग मान रहे हैं?
लेकिन अरे आप आप आप, आप बोलने आप बोलने दीजिए ना बीच में।
नहीं नहीं, एक बात बोलिए ना, आप, आप बार बार ASSAM ACCORD के ASSAM ACCORD का
अब ये अब कैसे डिबेट होगा,
जी अभिजीत, इनको बोल
बोला नहीं,
ये कैसे
लेने दीजिए आप, उसके बाद आपसे
हम बोल रहे हैं जो
डिबेट होगा भाई?
सवाल।
प्रमोद जी का जो पार्टी है बीजेपी,
नहीं, इनको ही बोलने दीजिए, मैं मैं बाद में बोल लूंगा।
जी।
ASSAM ACCORD को मान रहा है ना नहीं मान रहा है, इनको पूछिए पहले।
मैं, मैं हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, मैं मैं ये
जी ठीक है, अभिजीत पूछ लेंगे। अभिजीत जी,
नहीं नहीं,
बता
जी अपनी बात पूरी कर लीजिए।
ये इनकी पार्टी मान रही है नहीं मान रही है, वो एक वो वो एक बोनाफाइड बोनाफाइड डॉक्यूमेंट है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है जो कि तीन पार्टियों के बीच में साइन हुई है और कोर्ट उसको मान्यता दे रहा है।
हम लोग तो आसाम एकॉर्ड का ऊपर ही बोला, इसीलिए तो हम लोग बोला जो इकहत्तर का पहले जो आया वो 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 एनआरसी में उनका नाम होना चाहिए।
जी
उसका बाद एक भी भारतीय को हम लोग अलाउ नहीं करेगा,
आज इस डिसीजन के आलोक में ये बात सामने आ रही है कि माननीय उच्च उच्च न्यायालय उसको
नहीं
हम लोग का तो दाबी है।
मान्यता दे रहा है। प्रमोद जी
नहीं
जी प्रमोद जी,
और इनकी पार्टी के देने नहीं देने से कोई फर्क नहीं पड़ता।
नहीं अब अब हाँ मैं मैं ये इनका आदत है बीच में टोकने का, क्योंकि इनके पास में कोई तथ्य नहीं होता इसलिए बीच में हल्ला चिल्ला करते
प्रमोद जी आप बातें पूरी कीजिए।
अच्छा बोलिए बोलिए।
हैं। अच्छा, अब मैं ये कहना चाहता हूँ कि हमारी पार्टी का जो स्टैंड है वो स्टैंड आज सारे देश की जनता जानती है। कांग्रेस का जो स्टैंड है, कांग्रेस को भी रखने का अधिकार है, लेकिन ये जो डिसीजन है, ये, ये, ये मैं बता रहा हूँ सारी बात, ये जो डिसीजन है ये बीजेपी का डिसीजन नहीं है, ये GAUHATI HIGH COURT का डिसीजन है।
आप बोलिए ASSAMACCORD को मानता है ना नहीं मानता, ये बात बोलिए ना।
तो GAUHATI HIGH COURT का जो डिसीजन है उसको हमको सम्मान करना पड़ेगा। उस पर प्रश्न उठाने का मतलब हो गया कि आपको संवैधानिक संस्थाओं पर कांग्रेस पार्टी को विश्वास नहीं है, जो कि अरे रुक,
प्रमोद जी आप झूठ झूठ बात
जी
आप, आप, आप,
बोल रहा है,
जी
आप, आप हल्ला मत करिए,
कोई हाई कोर्ट
जी
आप हल्ला मत करिए।
का ऊपर टिप्पणी नहीं किया,
जी प्रमोद जी, हाई कोर्ट के ऊपर
तो आप, आप हाँ, हाँ, नहीं,
हम आपको बोला कोई किसी में
किसी ने सवाल नहीं खड़ा किया, ना तो
नहीं, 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 नहीं,
सवाल नहीं खड़ा किया,
हाई कोर्ट के फैसले के ऊपर चर्चा
आप, आप,
नहीं नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए,
हो रही है। प्रमोद जी भारतीय
आ, नहीं तो ये, ये,
कोई हाई कोर्ट का ऊपर
दस्तावेज की वैधता के ऊपर चर्चा कर रहे
ये जजमेंट
टिप्पणी नहीं किया।
हैं, बहस कर रहे हैं।
हम
किसका है?
जी
बोला आसाम, हम हम बोला
ये जजमेंट किसका है? बीजेपी का है क्या?
नहीं
ASSAMACCORD को बीजेपी मान रहा है ना नहीं मान रहा है, ये पहले बोला।
तो ये कौन? आसाम, हाँ बता,
आप बार बार बोल रहा है ASSAMACCORD का ऊपर ही काम
प्रमोद जी, हाई कोर्ट का आदेश एक संदर्भ मात्र है, लेकिन
आ, हाँ, आ,
होगा, ASSAMACCORD का
उसी के आधार पर
उस,
ऊपर ही
हम जी
उस पे, उसी पे तो
एनआरसी होगा,
जी
डिसीजन
ये पहले क्लियर कीजिए ASSAMACCORD को बीजेपी मान रहा है ना नहीं मान रहा है, इसको क्लियर कीजिए।
मानते, बोल, बोल, बोल रहे, बोल, बोल रहे, बोल रहे, बोल रहे, बोल रहे।
जी
ASSAMACCORD का इन्होंने जहाँ तक प्रश्न उठाया, ASSAMACCORD में 1985 में जब ये आसाम समझौता हुआ था उस समय से ही हमारी पार्टी की नीति बड़ी स्पष्ट है। दो तरह के लोग आए, एक शरणार्थी, एक घुसपैठिए। शरणार्थी, शरणार्थी वो लोग हैं जिनके ऊपर धार्मिक अत्याचार हुए और धार्मिक अत्याचार के तहत जो भारतवर्ष में आए उनको हम शरण देने के हक में भी है और नागरिकता देने के हक में भी है। और इस बात का उल्लेख जो है महात्मा गांधी ने भी किया था।
अरे आप तो टला रहा है, आप सीधा बोलिए ASSAMACCORD को मानता है ना नहीं
और, और टाल नहीं रहा ये, अरे जो गांधी, अरे गांधी, हाँ मैं बोल
जी
मानता है, ASSAMACCORD में क्या
रहा हूँ ना, वही तो बोल रहा हूँ।
जी
अरे जो महात्मा गांधी ने बोला मैं वही बोल रहा हूँ।
लिखा है वो तो आपका जो मंत्री है, आप भी उस टाइम कांग्रेस में था, उस टाइम राजीव गांधी ASSAMACCORD किया था, ASSAMACCORD में 1971 वित्तीय वर्ष किया है,
अरे, अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुन लीजिए। महात्मा, महात्मा गांधी ने भी कहा कि रिलीजियस परसू, उन्होंने तो सिर्फ महात्मा गांधी ने तो सिर्फ दो,
जी
ये 71
अरे
जी अभिजीत जी,
को
सुनिए ना, अरे
अभिजीत जी
मानता है नहीं, नहीं मानता,
अरे सुन लीजिए,
हमारे पास समय नहीं है,
ये बात बोलिए,
हल्ला बंद के चुप रहे,
अभिजीत जी हमारे पास समय नहीं है।
आप क्लियर कट बोलिए ना।
क्या
देखिए
जी जी
बुला लेते हैं इनको भी हम, इसीलिए मैं
हम तो एक ही, एक ही
जी जी
बैठना ही नहीं इनके
क्वेश्चन किया
ठीक है प्रमोद जी,
साथ,
जो ASSAMACCORD
हम आपकी बातें समझ गए।
मैं इनके साथ बैठना ही नहीं चाहता इसीलिए।
को मानता है ना नहीं मानता है।
जी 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 जी
जब मेरा कहने का मतलब है, महात्मा गांधी जी ने तो सिर्फ दो ही कम्युनिटी का नाम लिया था, एक, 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 एक हिंदू और एक सिख।
हाँ, महात्मा गांधी को लेकर आया, उसको अपमान क्यों कर रहा है?
हम्म
उन्होंने कहा था कि हिंदू और सिखों के ऊपर में अगर वहाँ धार्मिक अत्याचार होता है तो वो भारतवर्ष में आते हैं तो उनको, उनको, उनको नागरिकता देना और उनको, उन, उनको नागरिकता देना भारत सरकार का कर्तव्य है।
महात्मा गांधी को गोली मार, गोली मारता है आपका एमपी, उनको फोटो सजा के मानता है, आप महात्मा गांधी का नाम लेता है, लाज नहीं लगता है बीजेपी का आदमी लोग को महात्मा गांधी का नाम लेने का?
तो हमारा ये स्टैंड बिल्कुल, बिल्कुल क्लियर है। अब इनको न तो कॉन्स्टिट्यूशन में विश्वास है, न संवैधानिक संस्थाओं में विश्वास है, न गांधी जी पे विश्वास है।
जी प्रमोद जी,
तो अब ये इटली को, अब ये
गांधी जी का तो विश्वास आप देखा दिया,
जी विश्वास और अविश्वास की
इटली जो कांग्रेस है,
आपका
बातें नहीं है
इनको,
प्रोग्रेस सभी गांधी
प्रमोद जी, और पार्टी की भी बात नहीं है।
इनके, इनके सवालों का मैं क्या जवाब दूँ?
जी को, गांधी जी मित्रों को
भारतीय दस्तावेज की
इटली कांग्रेस के सवालों
फिर दोबारा गोली
वैधता पर बात कर रहे
का मैं क्या जवाब दूँ
मार के
थे, आप
अब?
हत्या किया, वो तो देखा ही है आप।
शांत रहिए क्योंकि समय समाप्त हो चुका है।
हम्म।
गांधी जी का नाम लेने के लिए बीजेपी को लाज लगना चाहिए।
हमने आपकी बातें सुनी, लेकिन लोगों को आज भी डर है कि जो भारतीय दस्तावेज है उसकी वैधता को लेकर जो अदालत फैसले सुनाती है उसके आधार पर सुनाती है, तथ्यों के आधार पर सुनाती है, लेकिन लोगों में एक संदेश जाता है कि उनके पास जो भारतीय दस्तावेज हैं वो वैध है कि नहीं, इसी शंका में वो रहते हैं। इसका डर हमेशा बना हुआ रहता है। इस डर को ख़त्म करने के लिए सरकार को आगे आना होगा, व्यवस्थाएँ उस तरह की बनानी होगी जिससे लोगों का जो डर है वो ख़त्म हो जाए। आज के इस कार्यक्रम में फिलहाल के लिए इतना ही। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।